Rework book summary. कैसे शुरू करें कोई भी बिजनेस? आप जब भी कोई बिजनेस बुक पढ़ेंगे तो ज़्यादातर बुक्स में आपको एक ही जैसी सलाह मिलेगी, जैसे एक बिजनेस प्लान लिखें, कंपटीशन की स्टडी करें, इन्वेस्टर खोजें आदि। अगर आप इसी तरह की कोई और दूसरी बुक की, की खोज कर रहे हैं तो फिर रीवर्क आपके काम की नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप कोई एक ऐसी बुक पढ़ें या सुने जो आपको बिजनेस में सक्सेस होने का बेटर, फास्टर और ईजियर वे दिखाए, यह बताए कि प्लान्स बनाने, आउटसाइड खोज, इन्वेस्टर खोजने, कंपटीशन की स्टडी करने, वर्कहोलिक बनने, पेपर वर्क व मीटिंग में समय बर्बाद करने और ऑफिस मेंटेन करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। तो केवल और केवल रीवर्क ही एक ऐसी बुक है जो आपको इन सवालों के जवाब दे सकती है। रीवर्क बुक आपको वास्तव में यह बताती है कि असल में आपको इन सब के बारे में अब बात करना बंद कर देना चाहिए, बल्कि काम करना शुरू कर देना चाहिए। यह सिखाएगी कि आप मोर प्रोडक्टिव कैसे बने, कैसे अपने पैसे बर्बाद किए बगैर अपने काम को एक्सपोजर दें। इस बुक में आप इससे भी ज़्यादा काउंटर इनिशिएटिव आइडिया यानी प्रतिवादात्मक विचार जानेंगे जो आपको इंस्पायर और प्रोवोक करेंगे। रीवर्क आसान भाषा और एक बेहतर दृष्टिकोण के साथ उन सभी के लिए एक सटीक टूल है जिन्होंने अपने दम पर कुछ करने का सपना देखा है। यह book hard core entrepreneur, small businesses owners, नौकरी के शिकार और आर्टिस्ट आदि के लिए बेहद वैल्यूएबल गाइडेंस से भरी हुई है। Rework change the way you work forever को पढ़ने सुनने से पहले ये जानते हैं कि इसे आपको क्यों सुनना चाहिए, तो जानते हैं वह चार मूलभूत बातें जो जेसन फ़्राइड और डेविड हाइनेमायर हैनसन हमें सिखाना चाहते हैं। कोई भी काम करना इसलिए बंद न करें या फिर शुरू करने में झिझके नहीं कि आपसे गलतियां होगी, बल्कि आपके मस्तिष्क में जब ये विचार आए तो इसे इस तरह सोचें कि मिस्टेक आपकी लर्निंग प्रोसेस का एक हिस्सा है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। हमारे पास ऐसे कई बहाने होते हैं जिनका यूज़ हम अपने कंफर्ट जोन से बाहर के कामों को करने से बचने के लिए करते हैं। जैसे हमारे पास पर्याप्त समय नहीं है, इस तरह के बहाने हम अक्सर फेलियर से बचने और अपने अहंकार को बचाने के लिए करते हैं। इस बात की आपको कोई बार सलाह भी मिलती होगी कि फला इंसान ने ये काम किया था, देखो ये आज बर्बाद हो चुका है। इसी बारे में यह बुक हमें सिखाती है कि दूसरे लोगों ने जो किया वह आपसे अलग सर्कमस्टांसेस और माहौल में किया और सीखा है, इसलिए उसका पालन करने की और आपको कोई आवश्यकता नहीं है। उनकी सीखों को अपने नियम बनने की अनुमति न दें। उनके आधार पर यह तय न करें क्या काम करेगा और क्या नहीं करेगा, क्योंकि दूसरे लोगों की गलतियाँ आखिर दूसरे लोगों की ही गलतियाँ हैं, उनका आपसे कोई लेना देना नहीं है। आप अपनी असफलताओं से ज़्यादा अपनी सफलताओं से सीखते हैं।
सफलता से आप जानते हैं कि क्या काम करता है, इसलिए आप असफलता हो या सफलताओं का बार बार आप सफलता को बार बार दोहरा सकते हैं, लेकिन असफलता को आप सिखाती है कि क्या काम नहीं करता है। मतलब असफलता ये सिखाती है कि क्या चीज़ काम नहीं करती है। किसी दूसरे की सफलता आपको यह नहीं बता सकती, इसलिए आपका यह समझना बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है कि सक्सेस पाने के लिए फेलियर का आना ज़रूरी नहीं है। यह बुक आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की बजाय अगले सबसे इम्पोर्टेंट काम पर फोकस करने के लिए सक्षम बनाती है। अगर आप बड़े प्लान बनाते हैं फिर उन पर अडिग रहते हैं तो आपका भविष्य मुसीबत में पड़ सकता है। आप इन बड़े प्लान्स को प्लान्स न कहकर इन्हें स्ट्रेटेजिक गेस कह सकते हैं। ये वास्तविकता में यही होते हैं। मान लीजिए आपने स्ट्रेटेजिक प्लान बनाए ताकि आपको दिशा की स्पष्ट कल्पना रहे कि आपको किस ओर जाना है। आज आपने जो स्ट्रेटेजिक प्लान बनाया है वह फ्यूचर में रिलेवेंट होगा या नहीं, ये हम पूर्वानुमान नहीं कर सकते। समय समय पर हमें इसमें बदलाव हो आवश्यक होते हैं ताकि आप फ्यूचर में आने वाली उन दिशाओं में आगे बढ़ना जारी रख सकें जो उस समय सबसे ज़्यादा परफेक्ट होगी। यहाँ आपको बहुत से ब्रांड्स के बारे में जानना ज़रूरी है जिन्होंने अपना बिजनेस शुरू तो किसी दूसरे काम से किया था, लेकिन आज वे उससे बिल्कुल अलग बिजनेस में है। वे अब दुनिया के सबसे बड़े ब्रांड्स बने हुए हैं। इनमें सबसे जाना पहचाना नाम अमेजन का है, जिन्होंने बुक बेचने से अपना बिजनेस शुरू किया, आज वह सब कुछ बेच रहे हैं। यूट्यूब डेटिंग साइट से हो, शुरू होकर आज वीडियो शेयरिंग का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। ओला आज राइड शेयरिंग बिजनेस से इलेक्ट्रिक स्कूटर के बिजनेस में है। नेटफ्लिक्स ने अपना कारोबार डीवीडी रेंट पर देने से शुरू किया था, लेकिन आज वह ऑनलाइन स्ट्रीमिंग के बिजनेस में है। इसी तरह से इंस्टाग्राम अपने चेकिंग बिजनेस से सोशल मीडिया के बिजनेस में है। टाटा ने एक ट्रेडिंग फर्म से अपना कारोबार शुरू किया था, आज इसे हर सेक्टर में फैला लिया है। स्टारबक्स ने कॉफ़ी बीन से शुरू होकर आज ड्रिंक्स बिजनेस में है। वहीं नोकिया एक पेपर मिल से शुरू होकर आज मोबाइल डिवाइस बिजनेस में है। इसलिए यह बुक इसे बेहतर तरीके से सिखा सकती है कि अक्सर योजनाएं बहुत पहले बना ली जाती है, भविष्य में जब उन्हें लागू करने का समय आता तो उनका तब कोई मतलब नहीं रह जाता, क्योंकि पास्ट में सोचा गया भविष्य बदल जाता है। यदि आप अपनी प्लानिंग के छोटे छोटे भागों में बांट लेते हैं जिन्हें हम एक निश्चित टाइम में माप सकते हैं, जैसे वीकली प्लानिंग या फिर इसे डेली मॉर्निंग सिस्टम आदि के द्वारा तय, डेली मॉनिटरिंग सिस्टम आदि के द्वारा तय कर सकते हैं, जो आपको किसी बड़ी चीज़ का अनुमान लगाने की तुलना में इसके सटीक होने की संभावना ज़्यादा होगी। अपने काम को लेकर वर्कहोलिक ना बनने। मैं जब भी ये कहीं से सुनता हूँ कि चौबीस घंटे में से उन्नीस घंटे अपने काम को करते हुए बिताओ, तो मुझे कम कंपकपी सी चढ़ने लगती है। उस समय मैं स्वयं को एनर्जेटिक न महसूस करके डरा सा हुआ महसूस करने लगता हूँ। फिर सोचने लगता हूँ कि अगर मुझे इतना ही काम करना है तो फिर वह सब कब और कैसे करूँगा जो बड़े लोग करते हैं, जैसे दुनिया की सैर, एकांत में बैठकर बांसुरी सीखना और बजाना, कोई पेंटिंग करना, योग, ध्यान और प्राणायाम करना, अपना स्वयं के बारे में जानने के लिए ढेर सारी पुस्तकें पढ़ना, नए नए दोस्त बनाना, नए नए क्षेत्र देखना, इसी तरह के सभी काम जो आप सोचते हैं इस बारे में यह बुक सिखाती है कि आप वर्कहोलिक बनकर जितना हल करते हैं उससे कई ज़्यादा तो आप समस्याएं पैदा करते हैं। वर्कहोलिक इंसान अपने इंटेलिजेंस की कमी को छुपाने के लिए फोर्स यानी बल का प्रयोग और ज़्यादा ताकत से करते हैं। वह ऐसा स्वयं अच्छा महसूस करने के लिए भी करते हैं, न कि समस्याओं को सुलझाने के लिए। यदि आप अभी ये मानते हैं कि वर्कहोलिक होना एक अच्छा गुण है तो आप ये नहीं जानते होंगे कि आपकी इस समय असल में वास्तविक समस्याएँ क्या है। हाँ, ये लोग इतनी मेहनत कभी-कभी इसलिए भी करते हैं ताकि दूसरों को नीचा दिखाया जा सके, यह साबित कर सके कि वास्तव में उनसे ज़्यादा डेडिकेशन से ये काम कोई और नहीं कर सकता है। ऑथर लिखते हैं कि आवश्यकता पड़ने पर ही इतनी कड़ी मेहनत न करें, न कि हर समय, वरना आप वन मैन आर्मी से ज़्यादा कुछ नहीं होंगे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका विचार कितना शानदार व क्रांतिकारी है, यदि आप इसे अच्छी तरीके से एग्जीक्यूट करने में सक्षम नहीं है तो कुछ ये कुछ भी नहीं है। फ्राइड और हैंसन एक आइकॉनिक फिल्म मेकर स्टैनली कुब्रिक का उदाहरण देते हुए इस पॉइंट को स्पष्ट करते हैं। उनके इंस्पायरिंग फिल्म मेकर को ये सलाह दी थी कि ये कैमरा और फिल्म ले फिर फिल्म की शूटिंग कर दे। कुब्रिक स्टार्टिंग और क्रिएटिंग के महत्व को जानते थे। इसी तरह एंटरप्रेन्योर को अपने प्रयासों में सफल होने के लिए ऐसा ही करने की आवश्यकता है। जब आपके प्रोडक्ट को लॉन्च करने की बात आती है तो आप एक समय सीमा तय करें। यहाँ तक कि अगर आपके पास अपने प्रोडक्ट के पूरी तरह से तैयार होने से पहले की बात जानने वाली चीज़ों की एक प्रॉपर लिस्ट है तो लॉन्च का सबसे अच्छा तरीका यह होगा कि आप इसे अभी लॉन्च कर दें। बाद में अपने उत्पाद में इम्प्रूवमेंट और उनका डुप्लीकेशन करते रहें। इस अप्रोच का सपोर्ट एरिक राइस भी करते हैं, जिन्होंने अपनी पुस्तक द लीन स्टार्टअप में एमवीपी कॉन्सेप्ट के बारे में बताया है। सेठ गोडिन ने भी अपने शिपिंग अप्रोच के द्वारा इस कॉन्सेप्ट को अपनी बुक लिंचपिन में डिटेल्स से समझाया है। Obstacle that come in the beginning of a business are good. Business की शुरुआत में आने वाली बाधाएँ अच्छी होती है, क्योंकि जब आप अपने उनसे क्रिएटिव होना सीखते हैं तब आपके पास जो है उसी के दायरे में रहकर आप वह सब करते हैं। हमेशा आपके पास उपलब्ध संसाधनों के साथ अपनी मूल चीज़ों को सर्वश्रेष्ठ बनाने पर बहुत ज़्यादा ध्यान दें। इसे समझने के लिए एक आर्किटेक्ट का एग्जाम्पल लेते हैं। वे कभी भी बिल्डिंग पर काम करना शुरू करते वक्त फर्श के टाइल्स की डिटेल्स योजना नहीं बनाता। यदि आप भी इस बात पर फोकस करते हैं कि आप कभी क्या कर सकते हैं अभी, तो बड़ी पिक्चर के बजाय आप वह करना सीखेंगे जो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि लंबी प्लानिंग आपके मनोबल को कम कर सकती है। बड़ी प्लानिंग के बजाय आप कुछ बेहद बेसिक चीज़ों से शुरू करते हैं ताकि हमेशा प्रगति करते रहें। अगर आपके सामने कोई बड़ी समस्या है तो पूरी समस्या को सोल्व करने का प्रयास न करें, बल्कि सबसे पहले तो इसके मूल में जाएं, पता लगाएं कि आखिर इसकी जड़ कहाँ है, फिर ये जानें कि इसकी ऐसी कौन सी चीज़ है जिस पर आप काम कर सकते हैं। जैसे जब भी आपके सामने किसी पार्टी को अरेंज करने का मौका आया होगा तब आपके शायद ही ये विचार आया होगा कि आपको यहीं यहाँ पर खाने वाली सभी डिशेस पकानी पड़ेगी। आप जैसे किसी पार्टी का अरेंजमेंट करेंगे के लिए मैनेजमेंट करते हैं, ठीक वैसे ही किसी समस्या को डील करना चाहिए। आप हर काम नहीं कर सकते हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण काम को अवश्य सुन सकते हैं। उस चुने हुए काम को करने के लिए आपको अपनी ताकत लगानी है, उससे बेहतर तरीके से भी कर सकते हैं। उन कामों को प्रेफरेंस दे सकते हैं जिन्हें आप करना चाहते हैं। जटिल समाधान की तुलना में सरल समाधान बेहतर होते हैं। इसी तरह क्विक सॉल्यूशन एक कंप्लीट समाधान से बेहतर है। परफेक्शनिज्म के बजाय पर्याप्त अच्छाई का लक्ष्य रखें। अपने बिजनेस को बुलंदियों पर ले जाने के लिए हमेशा तैयार रहें। आपका बिजनेस का मूल उन हैबिट्स पर बेस्ट होना चाहिए जिन लोग आज बदलना चाहते हैं। आप उन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पाएंगे जिन हैबिट्स को लोग आज से पाँच या दस साल बाद बदलना चाहेंगे। इस keep your to do list short. अपनी टू do list को छोटा रखें। आपको जो आज पर ही ध्यान देना पड़ेगा, आज पर ही ध्यान पड़ेगा देना पड़ेगा। यह बुक सिखाती है कि आज के सिलेक्शन के द्वारा आज के रिजल्ट पर फोकस्ड कैसे रहा जाए। आपकी टू do list जितनी ज़्यादा लंबी होगी उसमें उतने ही ज़्यादा अधूरे आइटम्स होंगे जो आपको बेहद ख़राब दिखेंगे। दूसरी ओर छोटी टू do list हमेशा आपकी प्रोडक्टिविटी, मोटिवेशन पर अमेजिंग इम्पैक्ट डालती है। इसलिए फ्राइड और हैंसन का आपको सुझाव है कि अपने टू do list को लंबी लिस्ट को तोड़कर छोटा कर ले। इसका प्रभाव यह होगा कि जब भी आप छोटी तस्वीर को देखेंगे तो आप ज़्यादा प्रोग्रेस करते हैं। यह उस बिग पिक्चर को घूरने और उससे भयभीत होने और डिमोटिवेट होने से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। ये एंटरप्रेन्योर्स के लिए पढ़ी जाने वाली बुक्स में से एक है जिनका समय बर्बाद किए, जिन्होंने जिन बिना समय बर्बाद किए इसे पढ़ना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि यह बुक आपको अपने दम पर बिजनेस करने के लिए अति महत्वपूर्ण आत्मविश्वास को बढ़ावा देगी। इसमें कुछ बिजनेस एडवाइस डरावनी हो सकती है, लेकिन स्टार्टअप ज्ञान और प्रेरणा की खुराक प्राप्त करने के लिए बुक एक बेहतरीन बुक है। सभी एंटरप्रेन्योर्स जो आज मोस्ट इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने में सक्षम नहीं है, सिर्फ अपने डाउट की वजह से अटके हुए हैं, उनके लिए इस बुक में वैल्यूएबल बिजनेस लेसन्स हैं। यदि आप अभी कोई बिजनेस शुरू करने जा रहे हैं या फिर अपना आपको किसी ऐसी नौकरी में फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं जिससे आप घृणा करते हैं या फिर ज़्यादा प्रोडक्टिव बनना चाहते हैं तो रिवर्क बुक आपके लिए एक बेहतरीन गाइड है। इसमें लेखक आपको काम करने का इफ़ेक्टिव, एफिशिएंट, प्रोडक्टिव और स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका बताते हैं। यह आपको उससे उभरने में सहायता करती है जो आपको आज तक पीछे रुके हुए हैं। यह सिखाए कि आइडिया से एग्जीक्यूशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, यह भी कि आपको कंपटीशन कैसे अवॉइड करना चाहिए। तो ये बुक समरी आपको कैसी लगी तो दोस्तों, अगर ये बुक आपको परचेज़ करनी है, डिटेल में पढ़ना है तो इसको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जहाँ जाकर आप परचेज़ कर सकते हैं। और इस, इस चैनल पर अगर नए हो तो आप इसको लाइक सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको हर बार नई audiobook summary मिलती रहे।